Hello everyone, welcome to the new video. और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा Idioms & Phrases को कैसे सॉल्व किया जाए, स्पेशली तब जब आपको उसका मीनिंग ही ना पता हो। स्टूडेंट्स, कभी-कभी ऐसे होता है कि यू नो आपको मीनिंग ही पता नहीं होता, तो मीनिंग नहीं पता होगा तो आप Idioms से सॉल्व कैसे करोगे। लेकिन उसके लिए एक टेक्निक है जिसके लिए मैं आपको दो तीन आपको एग्जाम्पल्स बताऊंगा। ध्यान से सुनना, ये चीज़ें कोई बताएगा नहीं, ये मैंने खुद ट्राई करके किया है कि अगर इस तरीके से सोचे तो हो सकता है, ठीक है। और आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि आपको कभी-कभी एग्जैक्ट मीनिंग डिराइव करना होता है, और वो कैसे अभी हम देखेंगे। देखो, सबसे पहला है at the drop of a hat, ये Phrase है और दिया हुआ है I would quit my job at the drop of a hat if I didn't have a family to support, और चार ऑप्शंस दिए हुए हैं, ठीक है। अब ये दो तीन एग्जाम्पल में ऐसे अज्यूम करो कि आपको मीनिंग आता ही नहीं है, अगर आता भी होगा तो भी ऐसे अज्यूम करो कि मीनिंग आता ही नहीं है, क्योंकि उस तरीके से हम सॉल्व करना चाहेंगे, ठीक है। अभी हम लिटरली इसका मीनिंग देखते हैं कि I would quit my job at the drop of a hat, मतलब मैं अपनी जॉब क्विट कर दूंगा, हैट बोले तो टोपी, ठीक है, टोपी के गिरते ही, अगर मेरी फैमिली नहीं होती जिनको मुझे सपोर्ट करना है। सिंपल देखो, I would quit my job at the drop of a hat, अगर मेरी फैमिली ना होती जिनको मुझे सपोर्ट करना है, मतलब टोपी के गिरते ही I would quit my job, मतलब ज़रा सोचो टोपी के गिरते ही मतलब वो क्या करने वाला है, इमीडिएटली वो डिसीजन लेने वाला है। बंदा क्या बोल रहा है कि अगर फैमिली को सपोर्ट करने वाली सिचुएशन नहीं है then I would quit my job at the drop of hat, टोपी के गिरते ही, मतलब इमीडिएटली। अब ऑप्शंस देखो, इमीडिएटली किससे मेल खा रहा है या मैच हो रहा है, वाइजली नहीं, थॉटफुली नहीं, फुलिशली नहीं, विदाउट डिले। इमीडिएटली मतलब क्या, विदाउट डिले। इस तरीके से स्टूडेंट्स आपको अप्रोच करना है। मैं और एक एग्जांपल आपको बताता हूँ। नेक्स्ट है to play fast and loose. Example है the drama was very entertaining even though it played fast and loose with the true story, and four options are given. Again मुझे नहीं पता ये प्ले फास्ट एंड लूज का क्या मतलब है, मेरी अंग्रेजी कमज़ोर है, we will assume that in that way only we will solve. Okay, तो the drama was very entertaining even though, अभी देखो कहानी इधर से बदलने वाली है, आप रीड कैसे करो, दोस्त क्या बोल रहा है, ड्रामा बहुत एंटरटेनिंग था even though it played fast and loose with the true story, मतलब इवन दो के बाद एक कहानी बदल रही है और उसमें क्या दिया है, ट्रू स्टोरी, यानी कहीं ना कहीं चीज़ें ऐसी हो रही है कि ड्रामा बहुत एंटरटेनिंग था, भले ही इवन दो मतलब भले ही वो ट्रू स्टोरी के साथ अभी है प्ले फास्ट एंड लूज। कहीं ना कहीं हम ऐसा कह सकते हैं, आपको देखो प्ले फास्ट एंड लूज का मैं अभी तक मीनिंग पे गया ही नहीं हूँ, क्योंकि वो करना होता तो वो एक टिपिकल इंग्लिश लेक्चर हो जाएगा, और मैं आपको चाहता हूँ कि टेक्निक से कैसे सॉल्व करें। ड्रामा बहुत एंटरटेनिंग था, भले ही वो ट्रू स्टोरी के साथ, मतलब क्या ये कहना चाह रहा है कि वो ट्रू स्टोरी के साथ मेल नहीं खा रहा है। एक सिंपल देखो, आप लोग आज की तारीख में देखो कितने बायोपिक्स बनते हैं, और देखने के बाद हम लोग बताते हैं ना यार ये बराबर था मूवी, लेकिन इसमें ये पार्ट था वो थोड़ा सा फिक्शन था, ये सच नहीं था, ये सिर्फ मसाला डालने के लिए मूवी में डाला है। यानी कि आप क्या कह रहे हो कि movie was very entertaining even though it was not true to the exact situation, यानी कि वो मेल नहीं खा रहा था, एग्जैक्ट मैच नहीं कर रहा था। और अभी अगर इसका मीनिंग देखो इसका किस किससे होगा, अगर आप देखोगे ऑप्शन ए के साथ ये मैच करेगा, टू बी अनडिपेंडेबल, यानी कि ये डिपेंडेबल सिचुएशन नहीं है कि एग्जैक्ट क्या था ड्रामा में और ट्रू स्टोरी में क्या है। मैं एक बार आखिरी बार आपको पढ़ के बताता हूँ। ड्रामा बहुत एंटरटेनिंग था, भले ही वो ट्रू स्टोरी के साथ प्ले फास्ट एंड लूज, मतलब भले वो ट्रू स्टोरी के साथ मेल नहीं खा रहा था, मेल नहीं खा रहा था मतलब मिसमैच हो रहा था, ठीक है, मिसमैच मतलब कि आप डिपेंड नहीं रह सकते, ठीक है। आगे और एक एग्जाम्पल देता हूँ, उसके बाद मैं आपको बताता हूँ आपको कैसे पढ़ना है इन चीज़ों को। Last one, to spill the beans. देखो, my brother spilled the beans about a surprise party planned for our parents by telling them during a conversation last night. उसके बाद चार ऑप्शंस, ठीक है। अब देखो, मेरे भाई ने spill the beans surprise party के बारे में जो हमने हमने अपने पेरेंट्स के लिए प्लान किया था, by telling them during a conversation last night. देखो, दो भाइयों ने कुछ प्लान किया है सरप्राइज पार्टी पार्टी अपने पेरेंट्स के लिए किसी ओकेजन पे, ठीक है। So my brother spilled the beans about a surprise party. Surprise party का मतलब क्या होता है, आप सिंपल सी बात देखो कि उस बंदे को आप बताना नहीं चाहते, यही तो सरप्राइज होता है। प्लान फॉर our parents, जो हमने हमारे पेरेंट्स के लिए की थी, by telling them during a conversation last night. यानी स्पिल्ड द बीन्स मतलब ये कह सकते हैं कि हम ये इसने जाके कुछ उगाल दिया है, बक दिया है। Can I say that?
देखो, my brother spilled the beans about a surprise party plan for our parents, यानी मेरे भाई ने जो सरप्राइज पार्टी हमने हमारे पेरेंट्स के लिए प्लान की थी उसके बारे में स्पिल्ड द बीन्स किया। ठीक है, मैं अभी, मैं अभी तक मीनिंग भी नहीं बता रहा हूँ। स्पिल्ड द बीन्स किया by telling them during a conversation last night. मतलब कहीं ना कहीं बोल सकते हो कि इसने जाके सब भौंक दिया <laughs> कि भाई मैं और मेरा भाई पार्टी कर रहे हैं, पार्टी करने वाले हैं, आपके लिए सरप्राइज़ देने वाले हैं। ठीक है, तो इसका आंसर क्या होगा? आई थिंक स्ट्रेट आपको इसका आंसर पता चल गया होगा, option number C, to reveal secret information. तो दोस्तों इस तरीके से पढ़ो। मुझे पता है अभी भी आप कुछ चीज़ों में सोच रहे होंगे क्योंकि शायद आपने पहली बार देखा होगा, सुना होगा, बट क्या होता है कि ऐसे करोगे तो अप्रोच से तो बहुत सारी चीज़ें आसान होगी। देखो आप पी डी एफ्स पढ़ते हो, 500 इडियम, 100 इडियम्स, 1000 इडियम्स, अच्छी बात है पढ़ो, लेकिन हर बार आप याद रख पाओगे? ये मैं स्पेशली उनसे कह रहा हूँ जिनकी अंग्रेज़ी कमज़ोर है। तो मैं आपको एक एडवाइस देता हूँ, आप ये तीन भी एग्जाम्पल ले लो और 10 ऐसे, अ, idioms उठाना और इनके एग्जाम्पल के साथ आप पढ़ो इनको गूगल पे। आई एम श्योर आपको डेफिनेटली हेल्प मिलेगी कि मीनिंग डिराइव कैसे करना है। ठीक है, क्योंकि अगर डायरेक्टली मैं स्पिल द बीन्स का मतलब बताता तो मेरे ये वीडियो बनाने का कोई पॉइंट नहीं बनता था। तो इसलिए मैंने उल्टा आपको समझाया कि किस तरीके से आपको मीनिंग डिराइव करना है। ठीक है, तो अभी तक के लिए इतना ही। वीडियो देखने के लिए शुक्रिया।